आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे पांच इंपॉर्टेंट टाइप, वो भी किसका, Translation का, जो कि इलेवेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आप जल्दी से एक कॉपी लेकर के आ जाइए, क्योंकि जो मैं टाइप आपसे इस वीडियो में पूछूंगा उसका मैं ट्रिक स्ट्रक्चर बताऊंगा, तो आप उस स्ट्रक्चर और ट्रिक को एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अक्सर ये सब Translation आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। जैसा कि देखिए, पहला आपका Translation है कि मैं पढ़ता ही तो हूँ। दूसरा टाइप रहेगा मैं पढ़ता रहता हूँ। तीसरा रहेगा मैं पढ़ता ही रहा। चौथा रहेगा मैं पढ़ता ही रहता हूँ। पांचवा आपका रहेगा मैं पढ़ने ही वाला हूँ। तो इन टाइप्स को आपको बहुत बढ़िया से समझना है, ठीक है। तो आपको एक कॉपी ज़रूर चाहिए, क्योंकि जो भी मैं पॉइंट बोलूँगा वो आप नोट कर लीजिएगा। और यदि चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले टाइप की तरफ। पहले टाइप में हम लोग बात करेंगे कि मैं पढ़ता ही तो हूँ। तो स्ट्रक्चर आपका क्या हो जाएगा, subject plus do does did plus V one. और एक ट्रिक आप याद रखिएगा, ही तो हूँ, तो आप समझ जाइएगा कि do does did emphatic sentence, जोरदार वाक्य। तो ही तो हूँ रहेगा तो do does, ही तो था रहेगा तो डिड। ये कॉन्सेप्ट आप बढ़िया से समझिए। ही तो हूँ रहेगा तो do does, ही तो था रहेगा तो डिड, चूंकि पास्ट में जा रहा है आपका वाक्य। तो अब ये प्रश्न आ गया कि डू किसके साथ, डज किसके साथ। तो देखिए आई we you दे दो नाम के साथ do, he she it और एक नाम के साथ आप क्या लगाइएगा, डज। और आपको मालूम है कि डिड कहाँ लगाना है, वो तो आपका जो भी सब्जेक्ट होगा, फर्स्ट पर्सन हो या सेकंड पर्सन हो या थर्ड पर्सन हो, सबके साथ क्या होगा, डिड। तो पहले बात करते हैं डू और डज की। तो Translation में आपका क्या रहेगा, ही तो हूँ तो डू और डज। अब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा कि डू होगा कि डज होगा। तो यहाँ पे तो आप समझ गए कि डू किसके साथ, आई we you दे दो नाम के साथ, और डज किसके साथ, ही सी it और एक नाम के साथ। अब प्रैक्टिस करते हैं। तो मैं पढ़ता ही तो हूँ, तो कैसे बनेगा आपका, I do read, ठीक है। वह पढ़ता ही तो है, तो he does read. अब नेक्स्ट है कि सोहन पढ़ता ही तो था, तो कैसे होगा, सोहन did read. चूंकि पहला तो यही ना है आपका कि मैं पढ़ता ही तो हूँ, तो ही तो हूँ रहेगा तो do does, ही तो था रहेगा तो डिड। और ये स्ट्रक्चर आप लिख लीजिए, subject plus do does did के बाद आपका क्या आता है, we one. ये स्ट्रक्चर आपको फाइनल एग्जाम में टू मार्क्स जरूर दिला देगा। यदि आप प्रीवियस पेपर की प्रैक्टिस करते होंगे तो जरूर क्वेश्चन आपको मिलता होगा do does did, याद रखिएगा we one.
बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, subject plus do does did के बाद we one. ठीक है, तो ही तो हूँ रहेगा तो do does, ही तो था रहेगा तो डिड. तो पहला आप टाइप समझ गए होंगे, मैं पढ़ता ही तो हूँ तो कैसे बनेगा, I do read. अब टाइप टू की बात करते हैं, तो टाइप टू को देखते हैं। तो टाइप टू आपका क्या है समझते हैं। वह पढ़ता रहता है, वह पढ़ता रहता है, समझिएगा बढ़िया से। इन वाक्यों से यह बोध होता है कि कार्य व्यापार वर्तमान काल में जारी रहता है। वह पढ़ता रहता है यानी कि वर्तमान काल में जो आपका काम है वो क्या है, जारी रहता है। तो इसके लिए आपका स्ट्रक्चर क्या है, देखिए, subject plus go on plus goes on plus V four. वह पढ़ता रहता है तो कैसे बनेगा, ये तो आप कॉन्सेप्ट समझ गए कि कोई काम जो है वर्तमान काल में क्या है, जारी रहता है। स्ट्रक्चर आपका क्या है, subject plus go on plus goes on plus V four. अब ये समझना है गो ऑन कहाँ होगा, किस सब्जेक्ट के अनुसार होगा, गोज ऑन। तो चलिए समझते हैं। आई, वी, यू, दे दो नाम के साथ आपका गो ऑन, और ही, सी, इट और एक नाम के साथ गोज ऑन। जब भी आपका Translation मिलेगा कि वह पढ़ता रहता है, वह खेलता रहता है, यानी कि काम जो आपका है वर्तमान काल में क्या है, जारी रहता है, तो उसका आप Translation कैसे बनाएंगे, गो ऑन और गोज ऑन। तो गो ऑन आपका कैसे, किस किस सब्जेक्ट के अनुसार, तो आई, वी, यू, दे दो नाम के साथ go on, he, she, it और एक नाम के साथ गोज ऑन। तो अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं। वह पढ़ता रहता है तो कैसे बनेगा, तो बनेगा आपका कि ही गोज ऑन रीडिंग। वह पढ़ता रहता है कैसे बनाएंगे, ही गोज ऑन रीडिंग। चूंकि ही जो आपका है आपको मालूम है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ आपको गोज का यूज होगा, तो गोज ऑन रीडिंग बिल्कुल सही है। मैं पढ़ता रहता हूँ यानी कि वर्तमान काल में क्या है, काम जारी है, आई गो ऑन रीडिंग। मैं पढ़ता रहता हूँ कैसे बनेगा, आई गो ऑन रीडिंग। तो दूसरा जो टाइप है कि वह पढ़ता रहता है यानी कि काम जो आपका है वर्तमान काल में जारी रहता है, तो subject plus go on plus goes on plus V four, वह पढ़ता रहता है। ठीक है, और पहला टाइप हम लोग क्या पढ़े हैं कि मैं पढ़ता ही तो हूँ, तो subject plus do does did plus V one. दूसरा टाइप है कि वह पढ़ता रहता है यानी कि काम जो है वर्तमान काल में जारी रहता है, तो कैसे बनाएंगे, subject plus go on plus goes on plus V four. बढ़िया से आप दोनों सेंटेंसेस को समझ गए होंगे। नेक्स्ट टाइप में देखते हैं, तो देखिए तीसरा टाइप आपका है कि मैं पढ़ता रहा, बिल्कुल दूसरा टाइप है, लेकिन ये क्या हो जा रहा है, सिंपल पास्ट में।
दूसरा टाइप आपने पढ़ा कि वह पढ़ता रहता है, go on plus goes on. और तीसरा है कि मैं पढ़ता रहा, सिंपल पास्ट। तो आपको मालूम है स्ट्रक्चर देखिए, गो का वेंट हो जाएगा we to, चूंकि सिंपल पास्ट में वाक्य जा रहा है तो गो का क्या हो जाएगा, वेंट। तो subject plus went on plus V four. मैं पढ़ता रहा तो कैसे बनाइएगा, आपका Translation बनेगा कि I went on reading. उससे पहले आप स्ट्रक्चर को बढ़िया से समझ लीजिए, subject plus went on, go का we to went हुआ, चूंकि सिंपल पास्ट की बात हो रही है तो गो का आपका क्या हो जाएगा, सिंपल पास्ट, वेंट ऑन, उसके बाद we four. तो मैं पढ़ता रहा कैसे बनेगा, I went on reading. चलिए इसका दो मेथड और है, समझते हैं उसे भी। आप I kept reading भी बना सकते हैं, किसका, मैं पढ़ता रहा, ठीक है, I kept reading. या एक और तरीका आपका है I continued to read. तो ये तीन तरीका से आप इस Translation को बना सकते हैं इस टाइप का, मैं पढ़ता रहा तो आप कैसे बनेगा, subject plus went on plus V four. या आप और भी दो तरीका से बना सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया। पहला तरीका I went on reading, दूसरा I kept reading, keep का आपका we to है केप्ट, कंटिन्यू का आपका we to है continued, I continued to read. तो मैं पढ़ता रहा सिंपल पास्ट में। दूसरा आपका है कि वह खेलता रहा, he went on playing, और सिंपल पास्ट में कैसे बनेगा, he kept playing. ये भी आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। मैं पढ़ता रहा, आप समझ गए किस स्ट्रक्चर पर बनेगा, subject plus went on plus V four. Next type आपका है फोर नंबर, समझते हैं बढ़िया से। वह खेलता ही रहता है। देखिए इससे पहले था कि वह पढ़ता रहता है, वह खेलता रहता है। चार नंबर जो आपका स्ट्रक्चर है, subject plus do does plus nothing plus but plus infinitive. वह खेलता ही रहता है, यानी केवल वह एक ही काम करता है, केवल खेलना और कोई काम नहीं। वह खेलता ही रहता है यानी केवल एक ही काम करता है, केवल खेलना और कोई काम नहीं। तो इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, subject plus do does plus nothing plus but plus infinitive. बढ़िया से समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए बिल्कुल हूबहू एक जैसा Translation है, लेकिन चेंज हो रहा है आपका। देखिए पहला था मैं पढ़ता ही तो हूँ, दूसरा था वह पढ़ता रहता है। बिल्कुल देखिए वह पढ़ता रहता है में ही न केवल आया, इसलिए आपका बिल्कुल स्ट्रक्चर चेंज हो गया, बनाने का तरीका अलग हो गया। तीसरा हम लोग पढ़े मैं पढ़ता रहा। चौथा आपका है कि वह खेलता ही रहता है, यानी कि खेलने के सिवा और कोई काम नहीं। स्ट्रक्चर आप समझ गए, do does आपको मालूम है, आई we you दे, दो नाम के साथ क्या लगाएंगे, do, he she it और एक नाम के साथ डज।
प्रैक्टिस करते हैं। वह खेलता ही रहता है तो कैसे बनेगा? He does nothing but play. बढ़िया से समझिएगा, वह खेलता ही रहता है तो कैसे बनाएंगे? He does nothing but play, वह खेलता ही रहता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका है एग्जाम्पल कि सीता गाती ही रहती है तो कैसे बनेगा? Sita does nothing but sing. पहला था कि वह खेलता ही रहता है, he does nothing but play. दूसरा आपका है कि सीता गाती ही रहती है तो Sita does nothing but sing. तो ये आप चार नंबर जो है समझ गए होंगे। वह खेलता ही रहता है कैसे बनेगा, ठीक है, यानी कि काम केवल एक ही करता है सिवाय खेलने के कुछ नहीं। अब कुछ प्रैक्टिस करते हैं, उसके बाद पांचवा टाइप की तरफ बढ़ेंगे। तुम लिखते ही तो हो, पहला आपका टाइप हो गया, कैसे बनेगा? You do right, बिल्कुल सही है आपका। तुम खेलते ही तो हो, कैसे बनेगा? You do right. तुम लिखते रहते हो, ये आपका हो गया second type, you go on writing. तुम लिखते रहते हो कैसे बनेगा? You go on writing. तुम लिखते रहे, तीसरा type, you went on writing. देखिए प्रैक्टिस में मैं तीन आपको जितना भी अभी हम लोग प्रैक्टिस किए उसको समझते हैं बढ़िया से। तुम लिखते ही तो हो, पहला टाइप you do right, दूसरा तुम लिखते रहते हो you go on writing, तीसरा तुम लिखते रहे simple past you went on writing. तो ये तीन प्रैक्टिस के लिए, तो ये चार हो गए। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं फाइव की तरफ। पांचवा टाइप इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिए यहाँ से नेक्स्ट। देखिए पांचवा टाइप आपका है कि वह रोने ही वाला है, वह पढ़ने ही वाला है। इन वाक्यों के भाव से स्पष्ट है कि काम बहुत ही शीघ्र शुरू होने वाला है। वह रोने ही वाला है, वह पढ़ने ही वाला है। तो इस वाक्य से क्या समझने को मिल रहा है हम लोग को? यानी कि इन वाक्यों के भाव से स्पष्ट है कि काम बहुत ही शीघ्र शुरू होने वाला है। स्ट्रक्चर की बात करें, subject plus is am are plus about plus infinitive, आपको मालूम है टू प्लस we one. वह रोने ही वाला है, वह पढ़ने ही वाला है, कैसे बनेगा? Subject plus is am are plus about plus infinitive. यदि था होगा तो वाज वर कर दीजिएगा। तो एग्जाम्पल देखिए, वह पढ़ने ही वाला है, he is about to read. अब नेक्स्ट है प्रैक्टिस करने के लिए आपको कि वह पढ़ने पढ़ने को है, वह पढ़ने ही को है, वह पढ़ने ही पर है। इन तीनों Translation को आपको बनाना है। तो चलिए मैं थोड़ी सी मदद कर दे रहा हूँ। देखिए इसी पर आप बनाइएगा, वो पढ़ने ही वाला है या वह पढ़ने पढ़ने को है या वह पढ़ने ही को है, वह पढ़ने ही पर है। चारों सेंटेंसेस का जो मीनिंग है बिल्कुल एक है।
तो जब मीनिंग एक है तो बनेगा भी एक तरीका से। तो इन तीनों को भी आपको कैसे बनाना है? He is about to read. कैसे बनेगा? He is about to read, वो पढ़ने ही वाला है, वह पढ़ने पढ़ने को है, ठीक है, वह पढ़ने ही को है, वह पढ़ने ही पर है। तो बनेगा आपका सब बिल्कुल एक ही तरीका, कौन सा? He is about to read. अब नेक्स्ट रहेगा कि मैं जाने को ही था, तो कैसे बनेगा? I was about to go, चूंकि था है इसलिए वाज का यूज हुआ। सीता रोने रोने को थी, Sita was about to weep, Sita was about to weep. Practice की बात करें तो क्या आप जाने वाले थे? वर you to go. वह मरने मरने को था, he was about to die. तो आज इस वीडियो में हम लोग कितना टाइप का Translation पढ़े? फाइव। पांचवा आपका था कि वह रोने ही वाला है, वह पढ़ने ही वाला है। स्ट्रक्चर आप समझ गए, subject plus is am are plus about plus infinitive, ठीक है। प्रैक्टिस भी हुआ आपका, वह पढ़ने ही वाला है, सीता रोने रोने को थी कि आप जाने वाले थे, वह मरने मरने को था। तो इन पांचों टाइप को आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा, अच्छी तरह से प्रैक्टिस करते रहिएगा और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।